अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मां ChefFaisal तव्हांजी सुपर Cooking Show. उम्मीद आहे सभु ख़ैरियत सां हूंदा। मज़ेदार Recipes फरमाइशुनि जे हिसाब सां तव्हांजी सभु खणी ईंदा आहियूं ऐं जॾहिं असां खाधा ठाहींदा आहियूं त हुन में जॾहिं विझंदा आहियूं Chicken पाउडर मसाको जो तमामु बहितरीन पैकिंग में ही दस्तियाब आहे। हिन जो साशे मिलंदो आहे, तव्हां ॾिसी सघो था। साशे हिन जो पंद्रहं रुपए जो मिलंदो आहे, ठीकु आहे। हिन जे पुठियां सॼो तरीक़ेकार लिखियल आहे। कंहिं बि क़िस्म जी दाल में, कंहिं बि क़िस्म जी भाॼियुनि में, कंहिं बि क़िस्म जे सूप में, कढ़ाई में, हर शइ में विझी सघो था। ॾाढो सुठो हिन जो फ्लेवर ईंदो आहे मसाको Chicken पाउडर, ठीकु आहे। हे तमामु बहितरीन आहे। हिन सां गॾु आहे बिज़ मुत्तफ़िक जो कस्टर्ड पाउडर। बिज़ मुत्तफ़िक ही टर्किश ब्रांड आहे, मार्केट में मिलनि पिया ही साशे। हिन जे पुठियां सॼो तरीक़ेकार लिखियल आहे ऐं हिन जो तरीक़ेकार बिल्कुलु ईज़ी आहे। साढा टे कप खीर या टे पा खीर में थधे में तव्हां, मतिलबु कचो न हुजे, पैकेट वारो हुजे या बॉयल थधो खीर हुजे, हिन में ही सॼो पैकेट विझी चङी तरह मिक्स कंदो, पोइ चूल्हे ते मीडियम फ्लेम ते हिनखे पचाईंदो। बहितरीन कस्टर्ड थिया थी वेंदो चारि खां पंज मिनट में। हिन में खंड न विझबी आहे, छाकाणि त हिन में खंड मौजूदु हूंदी आहे, सॼा फ्लेवर हूंदा आहिनि। टे फ्लेवर आहिनि हिन में। हे आहे हिते चॉकलेट फ्लेवर तमामु बहितरीन, हिन सां गॾु आहे स्ट्रॉबेरी फ्लेवर ऐं वनीला फ्लेवर। एनेक्स असां सां गॾु एनेक्स में juicer, blender, chopper, hand beater and mixer, microwave oven वग़ैरह सभु अवेलेबल आहे। अॼु असां ठाहियूं पिया कढ़ाई, लेकिन Chicken, मटन या बीफ या मच्छी जी न आहे। इहा कढ़ाई आहे मिक्स वेजिटेबल। भाॼियूं तमामु बहितरीन अचनि पियूं अॼुकल्ह सीज़न जे हिसाब सां तमामु बहितरीन भाॼियूं अचनि पियूं। भाॼियुनि जी कढ़ाई ठहंदी, लेकिन तव्हां खाईंदो तव्हांखे लॻंदो Chicken कढ़ाई ठाहे, पर साॻे तरीक़े सां ठाहींदासीं, ठीकु आहे। हुन जे अलावा अचार जी फरमाइश हुई, वेजिटेबल अचार। भाॼियुनि जो अचार ठहंदो आहे, गजर, मूली ऐं सावा मिर्च ऐं लीमा ऐं गोभी, हे सभु मिक्स करे ऑयल वारो अचार ठहंदो आहे, तमामु बहितरीन खटाण ठहंदी। सीज़न में इहे शयूं अचनि थियूं त ज़रूरु इंजॉय कंदा कयो। हुन सां गॾु ठाहियूं पिया हलवो। हलवो छा जो आहे? डबल रोटी जेको असां नाश्ते में खाईंदा आहियूं, डबल रोटी जो हलवो तमामु आसान, ॿार ॾाढे शौक़ सां खाईंदा। टई रेसिपी सुभाणे नवे बजे रिपीट हलंदियूं। स्क्रीन ते नंबर हले पियो, का बि फरमाइश करणी हुजे, कुझु बि पुछणो हुजे, कॉल करे पुछी सघो था। आज की जो हम रेसिपी बना रहे हैं, वेजिटेबल अचार की फरमाइश थी एबटाबाद से, ठीक है। आज बना रहा हूँ Oil Ka Vegetable Achar। उसके साथ हम बना रहे हैं वेजिटेबल कढ़ाई। बिल्कुल जैसे Chicken कढ़ाई बनती है, मटन कढ़ाई बनती है, इसी तरह हम बनाएंगे वेजिटेबल कढ़ाई, ठीक है। बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। साथ ही हम बना रहे हैं ब्रेड का हलवा। ब्रेड हम स्लाइस जो होते हैं उसका हलवा बनता है। ईजी तीनों Recipes हैं, कल सुबह नौ बजे रिपीट चलेंगी। और हम खानों में डालते हैं Chicken पाउडर। Chicken पाउडर मसाको का तमाम बेहतरीन ही साशे में मिलता है, पंद्रह रुपये का साशे मिलता है, मार्केट में अवेलेबल है और इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जब आप ये साशे यूज़ करेंगी तो नमक का इस्तेमाल बिल्कुल कम करेंगी या बिल्कुल नहीं डालेंगी। आधा किलो की रेसिपी में ये साशे जाएगा, ठीक है। हर जगह अवेलेबल है, किसी भी तरह की वेजिटेबल्स में <coughs> सॉरी सूप्स वगैरह में डाल सकती हैं। कस्टर्ड बिज़ मुत्तफ़िक, बिज़ मुत्तफ़िक ये टर्किश ब्रांड है, बेहतरीन कस्टर्ड पाउडर है, कराची सॉरी पाकिस्तान में बन रहा है।
साशे में दस्तियाब है, पैकेट्स नहीं मिलते, इस तरह के साशे मिलते हैं। पीछे इसका सारा तरीक़ेकार लिखा है। चीनी इसमें मौजूद होती है, क्रीमी टेक्सचर में बनता है। तीन फ्लेवर हैं, स्ट्रॉबेरी, चॉकलेट और vanilla. Strawberry, chocolate, vanilla. Chocolate flavour ये है कि बच्चे बहुत शौक से खाते हैं और किसी भी ब्रांड में चॉकलेट फ्लेवर नहीं है, इनका फर्स्ट टाइम चॉकलेट ब्रांड में आया है, ठीक है। और इसके साथ है एनेक्स। एनेक्स में juicer, blender, chopper, hand beater, hand mixer, microwave oven वगैरह, ये सब मशीन्स आपके सामने हम यूज़ करते हैं। वेजिटेबल कढ़ाई बनाने के लिए हमें मिक्स सब्जियां चाहिए। जो सब्ज़ी आपको पसंद हो वो आप ले सकती हैं, जो सब्ज़ी आपको पसंद हो आप ले सकती हैं। और सब्ज़ी हमने यहाँ पे क्या क्या ली हुई मैं रिपीट करा रहा हूँ सारी, ठीक है। यहाँ पे एक अदद गाजर है, स्लाइसेस में कटिंग किया हुआ। एक फूल गोभी छोटा पीस ले लें, बहुत ज़्यादा नहीं, नॉर्मल साइज़ में लेंगी तो सारी सब्जियाँ मिला के पाँच से छः अफराद की ये वेजिटेबल बनेगी, ठीक है। एक गाजर स्लाइसेस में कटिंग किया हुआ, फूल गोभी के फूल तोड़ दें, छोटा फूल गोभी ले लें या हाफ ले लें। मटर एक पाव थे, छीलने के बाद एक कप के करीब मटर निकल आए। ये है सेम की फली। सेम की फली आजकल मार्केट में आई हुई है, सीज़न की सब्ज़ी है। सेम की फली बीच से इस तरह दो दो करके काट लें, तीन तीन पीस में काट लें, ठीक है। इसके साथ है ये शलजम, एक अदद शलजम। अगर शलजम नहीं पसंद तो ना डालें, लेकिन फ्लेवर बड़ा ज़बरदस्त आता है, शलजम बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट देता है। शलजम एक छोटे साइज़ का ले लिया, छील के पीसेस कर लिए। ये है कद्दू, मारू कद्दू जो होता है, या तुरई डाल सकती है, मारू कद्दू डाल दें या लौकी डाल दें, जो आपको पसंद हो। मारू कद्दू से भी फ्लेवर अच्छा आता है, ये ले लें एक छोटा साइज़, ठीक है। आपकी मर्ज़ी, वेरिएशन आप अपने हिसाब से करेंगी। एक अदद शिमला मिर्च है, क्यूब्स में कटिंग किया हुआ, इस तरह क्यूब्स में कटिंग किया हुआ, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात सब्जियां। यहाँ पे हैं बैंगन, ये हैं बैंगन पानी में डिप हुए हैं ताकि डार्क कलर में ना आ जाए। एक बैंगन ले लें, इस तरह स्क्वायर में गोल एक बैंगन ले लें, स्क्वायर कटिंग कर लें। यहाँ पे आलू हैं, पानी में डिप किया हुआ, एक बड़ा आलू था, उसके आठ पीस कर लें, बड़े आलू के, छोटे हैं तो चार चार पीस के दो आलू कर लें, ठीक है। पानी में डिप करने से क्या होता है कि ये ख़राब नहीं होते, मीन्स के काले नहीं होते, ठीक है। ये वेजिटेबल्स हम यूज़ करेंगे। उसके अलावा और जो चीज़ें जाएंगी वो स्टेप बाय स्टेप बताता जाऊँगा। भाॼियुनि में छा छा वेंदियूं स्टेप बाय स्टेप ॿुधाईंदो वञा पियो। हिकु गजर खणंदो, गोल स्लाइस में कटिंग कयल आहे। मटर हिकु पा करे छिले त हिकु कप जे क़रीब निकिरी ईंदा, ठीकु आहे। हिकु फूल गोभी आहे गोल वारी, पत्ता गोभी न आहे। फूल गोभी हिकु नंढी खणिजो या अधु खणी वठिजो, हिनखे हथ सां ईअं गुल तोड़े वठिजो हिन जा। हे आहे सेम फली। सेम फली अचे थी मार्केट में हर जॻह, हर पूरे सिंध में हर जॻह मिले थी सेम जी फली। पंज छह दाणा इहे खणी वठिजो। शिमला मिर्च हिकु क्यूब्स में कटिंग करे वठिजो। हे आहे गोगड़ू जेको शलजम हूंदो आहे, ठीकु आहे, गोगड़ू इहो छिले हिनखे तव्हां पीसेस में कटिंग करे वठिजो, जीअं आलू जा कतला ठाहींदा आहियूं मोटा वारा। हे आहे लौकी जो खणी वठो या तूरी खणी वठो, हिकु नंढो लौकी जो पीस खणी वठो या मारू कद्दू, जेको हस्बे ज़रूरत पंहिंजे हिसाब सां भाॼियूं खणंदो। हिकु अदद वाङण आहे, पाणी में पिसाए रखियो आहे ताकि कारो न थिए। इन जे अलावा हिकु पटाटो आहे क्यूब्स में कटिंग थियल। ऐं बाक़ी इनखे स्टार्ट कयूं था, पोइ हुन हिसाब सां ॿुधाईंदो वेंदुमि की छा छा शयूं केतिरी केतिरी क्वांटिटी में इन में विझिबियूं। सबसे पहले हम डालेंगे यहाँ पे क्या, कुकिंग ऑयल, ठीक है। कुकिंग ऑयल कितना जाएगा यहाँ पे? Half cup cooking oil. Vegetable karahi बन रही है, दोबारा रिपीट करा रहा हूँ, पूरी रेसिपी गौर से नोट करते जाइएगा, बड़ी ज़बरदस्त बनेगी वेजिटेबल कढ़ाई, आपने ज़रूर ट्राई करनी है। और इसमें हम मसाले क्या डाल रहे हैं, आज हम मसाले वो जो हम डेली के रूटीन के यूज़ करते हैं वो नहीं डालेंगे। Chicken टिक्का मसाला, सॉरी Chicken कढ़ाई मसाला, ठीक है, Chicken कढ़ाई मसाला या कढ़ाई गोश्त मसाला एक साशी आपने ले लेना है मार्केट से, उसी में बनाएंगे, उसका फ्लेवर बड़ा ज़बरदस्त निकल के आएगा। तो यहाँ पे मेरे पास है कढ़ाई गोश्त मसाला या Chicken कढ़ाई मसाला, जो भी मिल जाए। ये एक साशे है, तकरीबन चार टेबल स्पून जितना मसाला हमारे पास मौजूद है, इसी में हम बनाएंगे, ठीक है। कढ़ाई मसालो जेको मिलंदो आहे हुन में तव्हां ठाहींदो Chicken कढ़ाई मसालो या कढ़ाई गोश्त मसालो जेको बि तव्हांखे मिली वञे। हे पूरो चार खाइण जा चमचा, अगरि साशे नथो मिले त दॿो वठी अचो, उन मां चार टेबल स्पून कढंदो। अब यहाँ पे हम इसमें डालेंगे भगार। भगार में क्या जाएंगे, दो अदद तेज़ पत्ते, छोटे बड़ा है तो एक डाल दीजिएगा। तेज़ पत्ता डालने के बाद सूखी लाल मिर्च गोल वाली हो या लंबी वाली, ठीक है। ये मेरे पास गोल लंबी वाली सूखी लाल मिर्च है, पाँच से छः, ये इसमें जाएंगी भगार में। हाफ कप ऑयल गरम किया, दो तेज़ पत्ते डाले और सूखी लाल मिर्च गोल वाली हो या लंबी वाली जो भी है उसमें से दो हम तोड़ के डालेंगे और चार साबित डालेंगे। लौंगी मिर्च ॿ तोड़े विझंदासीं, ठीकु आहे, इनमें ऐं बाकी चार जेके आहिनि साबुत विझंदासीं। इसके साथ साबित काली मिर्च छः से आठ दाने और ज़ीरा एक चाय का चम्मच, लौंगी मिर्च साबित कारा मिर्च छः खां अठ दाणा ऐं ज़ीरो हिकु चाय जो चमचो। कॉल वठूं था। अस्सलाम वालेकुम
अस्सलाम फैसल भाई,
जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं मीरपुर से बात कर रही हूँ, सलमा बोल रही हूँ।
सलमा बात कर रही हैं, कैसी हैं आप?
मुझे आपकी रेसिपी बहुत, अल्लाह का शुक्र है, मुझे आपकी रेसिपी बहुत पसंद है।
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.
जी, मुझे ना मैदा की बर्फी बनाना सिखा दें।
किसकी बर्फ़ी?
मैदा की मैदा की बर्फी मिलती है ना।
मैदे की बर्फ़ी, चलें ठीक है, देख लेते हैं, ठीक है, रेसिपी इंशाल्लाह कोशिश करूँगा बनाना सीख।
जी जी, ठीक है ना। ठीक है, सही है, अल्लाह हाफिज़।
ओके जी, thank you, अपना ख्याल रखिएगा, thank you, अल्लाह हाफिज़। यहाँ पे मैंने जैसे भगार बना, इसमें एक अदद प्याज डाल दिया था। अच्छा, प्याज को हमने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, एक मीडियम साइज़ का प्याज हाफ स्लाइस कटिंग करके इसमें डाल दिया। प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। इसके साथ हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन कुटा हुआ या पेस्ट किया हुआ दो खाने के चम्मच, ठीक है। अदरक लहसुन कुटा हुआ या पेस्ट किया हुआ दो टेबल स्पून, ॿ खाइण जा चमचा अदरक थूम जो पेस्ट इनमें विझंदासीं, दो खाने के चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद आपने क्या करना है, इसको प्याज के साथ सौते करना है, ठीक है। ऑयल गर्म किया हाफ कप, उसमें आपने क्या डाला, ज़ीरा एक चाय का चम्मच, साबित लाल मिर्च छः लेनी है, दो तोड़ के चार साबित डालनी है, साबित काली मिर्च छः से आठ दाने डाल दिए, दो तेज़ पत्ते डाल दिए। बघार बना, अदरक लहसुन कुटा हुआ डाल देना दो खाने के चम्मच और एक अदद प्याज साथ ही डालना है। प्याज को ब्राउन नहीं करना, लाइट सा ट्रांसपेरेंट शेड पिंकिश सा आना चाहिए, ठीक है। हल्का सा सॉफ्ट हो रहा है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक। रुखसाना जैदी बात कर रही हैं?
जी बिल्कुल, आपने पहचान लिया, वेरी नाइस।
जी मैं बिल्कुल पहचान गया आपको। कैसी हैं आप? ठीक हैं? घर में सब खैरियत है?
जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत है। बस अक्सर ये होता है कि इस टाइम पे हम लोग कभी कहीं निकले हुए होते हैं तो फिर ज़रा मसला हो जाता है ना, तो आज थे तो मैंने कहा कॉल कर लूँ।
जी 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 बिल्कुल।
और बहुत अच्छी बात है कि आप इतनी ज़बरदस्त सब्जी की कढ़ाई बना रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है।
जी जी
और वही जैसे आजकल बहुत सारे वो साग भी आए हुए हैं, तो उनमें एक बथुए का साग होता है, तो उसको किस तरह जी तो वो कैसे बनाया जाता है?
जी जी बथुए का
क्योंकि वो एक किसी ने मुझे, मैंने फिर वो यानी सरसों का साग और वो ये दो मिला के बनाया था, तो क्या बथुए का साग अलग भी अगर बनाया जाता है तो उसका पानी फेंकते कि नहीं?
जी जी बथुए जी बथुए का साग वैसे तो हम साग सरसों के साग में ही डालते हैं, जैसे एक किलो सरसों है तो उसमें एक से डेढ़ पाव बथुए का साग होता है।
जी
लेकिन आप अगर बथुए का साग अलग से बनाना चाह रही हैं तो आप इसको चने की दाल के साथ बनाएं, बहुत मज़े का बनेगा। चने की दाल जैसे गल जाती है ना, बॉयल हो जाए या गल जाए मसाले के साथ, फिर आपने इसकी पत्तियाँ का, काट के डंडी से अलग करके वॉश करके अच्छी तरह फिर आप इसको डालें और फिर इसको अच्छी तरह भूनने के बाद आप इसको दम पे लगा दें, ठीक है।
अच्छा, चलिए ठीक। जी जी हाँ हाँ हम्म
पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, बड़ा ज़बरदस्त इससे फ्लेवर आता है।
जी चलिए ठीक है, बल्कि आप बना के दिखाइएगा ना।
इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा बना दूंगा विद इन वीक में, ठीक है।
जी thank you, thank you very much.
Thank you, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।
Okay, अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह हाफिज़। यहाँ पे हमने सारी वेजिटेबल्स डाल दी, सॼियूं भाॼियूं विझी छॾियूं। दाग ठहियो, मां हिन में टमाटो न विधो आहे, ठीक आहे। टमाटा मोट अलॻि पियल आहिनि। बसर हल्को सो नरम थियो, जैसे प्याज थोड़ा सा नरम हुआ मैंने सारी वेजिटेबल्स डाल दी। वेजिटेबल्स डालने के बाद ये जो हमारे पास है यहाँ पे मसाला, कढ़ाई गोश्त मसाला, कढ़ाई गोश्त मसाला साशे में मिलता है, पैकेट में मिलता है। ये चार खाने के चम्मच कढ़ाई गोश्त मसाला जाएगा, ठीक है। कढ़ाई गोश्त मसाला किसी भी ब्रांड का आप ले लें। ये डालने के बाद मैं इसको मिक्स करूंगा। एक मिनट भूनने के बाद मैं इसमें एक कप से थोड़ा कम पानी डाल के इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे रखूंगा ताकि वेजिटेबल्स हमारी गलना शुरू हो जाए। एक कप से कम हो या एक कप के करीब पानी डालना है, ठीक है। एक शॉर्ट ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक ते वञूं पिया, मसाले सां गॾु भुञण खां पोइ इनमें हिकु कप जे करीब पाणी विझी मां इनखे रखां पियो मीडियम फ्लेम ते कवर करी ताकि भाॼियूं ॻरी वञनि। वठूं था हिकु शॉर्ट ब्रेक। Welcome back नाज़रीन। ब्रेक ते वञण खां पहिरीं तव्हांजे साम्हूं जेको मसालो हिन में ऐड कयो, मां का बि शइ ऐड कोन कई है, ठीक है। सिर्फ मसाला डाला था, कुछ भी ऐड नहीं किया। बाद में करेंगे। एक कप पानी डाला, मसाला भूनने के बाद एक कप पानी डाल के मैंने इसको कवर कर दिया। यहाँ पे हमने क्या लिया, टमाटर। ये टमाटर हैं डेढ़ पाव के करीब, स्लाइसेस में कटिंग किए हुए। टमाटर डेढ़ पाव खणंदासीं, स्लाइसेस में कटिंग थियल आहिनि, ठीक है। टमाटर हम इसमें आखिर में डालेंगे। अब ये पकती रहेगी। अब हम लेंगे एक छोटी सी कढ़ाई, ठीक है, एक छोटी कढ़ाई या फ्राइंग पैन ले लें। इसमें हम क्या डालेंगे, तकरीबन तीन से चार टेबल स्पून ऑयल, तीन से चार टेबल स्पून ऑयल डाल के टमाटरों को मैं यहाँ पे फ्राई करूँगा, ठीक है। तीन से चार टेबल स्पून ऑयल डाला। ऑयल डालने के बाद आपने यहाँ पे टमाटर ले लिए, डेढ़ पाव जितने स्लाइसेस में कटिंग किए हुए ये टमाटर यहाँ पे फ्राई करके नरम करने। जब तक वो वेजिटेबल्स गलेंगी यहाँ पे टमाटर गल जाएंगे, फिर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। जी हेलो हेलो
जी अस्सलाम वालेकुम।
हेलो,
जी जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम जी, कैसी हैं आप?
जी अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, आपकी दुआएं हैं।
जी कुछ कहना चाहेंगी?
जी हाँ, मैं बस थोड़ी फरमाइश करनी थी और कुछ पूछना था।
बिल्कुल कीजिए।
अस, असल में मुझे पूछना है कि ये जो सब्जी है, मतलब गोभी है और वांगड़ बैंगन ये है, इनका बादीपन मारने के लिए हम अदरक डालेंगे, ठीक है?
हम्म हाँ हाँ जी जी। इसको क्या करना है? एसी हल रहा हो,
जी, इसका बादी मारने के लिए हम अदरक डालेंगे इसके अंदर, लेकिन अदरक नुकसानदेह अगर किसी को तो फिर क्या डालेंगे?
अदरक डालते हैं जी बिल्कुल, एसी चल रहा नहीं। अदरक नुकसानदेह तो नहीं, किसने कहा है आपको अदरक नुकसान?
मतलब मैदे में जलन होने लगती है बहुत ज़्यादा और हम गरम मसाला या अदरक इस तरह की तेज़ चीज़ ना डालना चाहें तो।
फिर आप अदरक का पाउडर होता है ना, सौंठ जो होती है वो ठंडी होती है, अदरक की तासीर वैसे ठंडी होती है, आप सौंठ डाल सकती हैं, सौंठ जो अदरक का पाउडर मिलता है ना वो डाल दिया करें।
हाँ हाँ सही। अच्छा भाई, ये बगैर टमाटर के कढ़ाई बनाने की रेसिपी बताएंगे?
बिल्कुल इसी तरह आप बनाएंगी, सिर्फ उसमें आप दही ऐड करेंगी कढ़ाई में, आप टमाटर नहीं ऐड करेंगी।
हाँ, नहीं, गोश्त की कढ़ाई।
गोशी कढ़ाई में भी टमाटर ऐड नहीं करेंगी अगर, तो फिर आप सिर्फ उसमें दही ऐड करेंगी, ठीक है?
हाँ, दही के साथ बनाएंगे।
जी जी, दही के साथ बनाएंगे।
सही, okay, thank you.
Okay ji, thank you, अल्लाह हाफ़िज़। एसी था लड़ाई चलो खालिद भाव, ठीक है। ये हो गया टमाटर, टमाटर यहाँ पे नरम हो रहे हैं अच्छी तरह, ठीक है। टमाटर इतने नरम थे इन पर कढ़ाई असांजी तैयार थी। फिर इस दौरान हमने बनाना है अचार। अचार बनाने के लिए हमें चीज़ें क्या क्या चाहिए। एक तो ये है मिक्स वेजिटेबल, ठीक है। यहाँ पे देखें सब्जियाँ क्या क्या ली हैं। हरी मिर्चें आपने ले लेनी, मैं इतना बना रहा हूँ कि एक किलो से डेढ़ किलो जितना अचार बनेगा, ठीक है। हरी मिर्चें बारीक वाली अच्छी तरह वॉश करके आपने कपड़े से सुखा देना है, ठीक है। डंडियाँ हटा के ये तकरीबन दस से बारह ले लें जितनी आपको पसंद हो। फूल गोभी आपने लेनी है एक, इसको भी धोना है। धोने के बाद इन सब सब्जियों को धोने के बाद आपने अच्छी तरह तौलिए से, जो साफ़ टावल होता है या टिश्यू से या मलमल के कपड़े से खुश्क करके आपने बिल्कुल सुखा देना, क्योंकि अचार में पानी नहीं जाना चाहिए एक कतरा भी। मूली भी डाल रहे हैं इसमें, तो मूली इसमें कितनी जाएगी, एक मूली है, इस तरह स्ट्रिप्स में कटिंग की हुई है, ठीक है। स्ट्रिप्स इस तरह बनी हुई है, ये देखें मूली की लंबाई में। इसी तरह गाजर ले लें एक पाव के करीब, ठीक है। गाजरों को भी इस तरह आपने कटिंग कर लेना है। और लेमन देसी वाला लेना है, जो चाइना का आता है जिसे जमेरी कहते हैं वो अच्छा नहीं होता, गला ख़राब करता है। देसी लेमन जो होते हैं वो यूज़ करें, मोटी खाल वाले। छः आठ अदद दस अदद लेमन ले लें या आठ ले लें, चार चार पीस लेमन के कर दिए। लेमन को तो आपने अलग से धो के फिर सुखा के कपड़े से फिर आपने चार चार पीस करने। सब्जियों को भी धो के अच्छी तरह सुखाना है, सुखाने के बाद आपने सब्जियां यूज़ करनी है, ठीक है। ये टमाटर बिल्कुल हमारे सॉफ्ट हो गए ज़बरदस्त से, ये देखें इस तरह टमाटरों को नरम करना है। इन तरीके से टमाटर नरम कंदासीं कढ़ाई जिला, ठीक है। ये देखें टमाटर हो गए फ्राई, मैंने चूल्हा बंद कर दिया यहाँ पे। अब इसमें जो मसाले क्या क्या जाएंगे ये मैं आपको दिखा देता हूँ। सौंफ, साबित धनिया एक खाने का चम्मच, ज़ीरा एक चाय का चम्मच, कलौंजी एक खाने का चम्मच और मेथी दाना एक चाय का चम्मच है। अजवाइन इसमें जाएगी आधा चाय का चम्मच। और फिर इसके बाद सूखी लाल मिर्च या कुटी हुई लाल मिर्च। सूखी लाल मिर्च को हम ग्राइंड करेंगे, सब चीज़ें तो साथ हो जाएंगी। सूखी लाल मिर्च आपने ले लेनी है छः अदद, क्योंकि एक एक से डेढ़ चाय का चम्मच होना चाहिए। पिसी हुई लाल मिर्च एक चाय का चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च एक चाय का चम्मच जाएगी। कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो ना डालें, इससे क्या होगा अचार का कलर बड़ा ज़बरदस्त निकल के आएगा। हल्दी पाउडर एक चाय का चम्मच और यहाँ जाएगा नमक दो से ढाई चाय के चम्मच या एक टेबल स्पून। दोबारा रिपीट करा रहा हूँ, नोट करते जाएं आप लोग की चीज़ें। और मैं फ्राइंग पैन पे डाल के इनको हल्का सा रोस्ट करूँगा चीज़ों को, ठीक है। फ्राइंग पैन खायो, फ्राइंग पैन ते असां विझंदासीं हिते ज़ीरो हिकु चाय जो चमचो, ज़ीरा एक चाय का चम्मच, सौंफ ज़्यादा जाएगा दो से तीन खाने के चम्मच, तीन टेबल स्पून सौंफ ले लें, ठीक है। साबित धनिया यहाँ पे चला गया दो खाने के चम्मच, स्टिक आ रही हो तो इस तरह की हटा दिया करें। उसके बाद हम डालेंगे राई चार खाने के चम्मच भर के, ठीक है। ये है कलौंजी एक चाय का चम्मच। उसके बाद मेथी दाना एक चाय का चम्मच, अजवाइन, अजवाइन से हाजमा सही होता है, बादी नहीं होता और भूख भी आपको लगेगी जब ये अचार आप खाएंगे, हाजमा बहुत अच्छा होता है। तो हाफ टी स्पून आपने अजवाइन डाल देनी है। और यहाँ पे है सूखी लाल मिर्च या गोल साबित लाल मिर्च जो होती है वो, दोनों में से कोई भी एक चीज़ आपने डाल देनी है इसके अंदर, ठीक है। तो इसको हम लाइट सा ड्राई रोस्ट करेंगे। ज़ीरो हिकु चाय जो चमचो, सौंफ टे खाइण जा चमचा, राई जेको और हूंदी आहे खटाण में विझबी आहे उहो टे खां चारि खाइण जा चमचा, साबित धाणा ॿ खाइण जा चमचा, मेथी दाणा हिकु चाय जो चमचो, अजवाइन हिकु चाय जो चमचो जेको बसरी जा ॿिज हूंदा आहिनि, ठीकु आहे। ऐं न सॉरी कलौंजी हिकु चाय जो चमचो जेको बसरी जा ॿिज हूंदा आहिनि, अजवाइन अधु चाय जो चमचो ऐं लौंगी मिर्च चारि खां पंज खणजो। रोस्ट कयां पियो, कॉल वठूं था। अस्सलाम वालेकुम।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई।
वालेकुम अस्सलाम।
क्या हाल है फैसल भाई? ठीक है।
मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं?
मैं जी मैं मीरपुर खास से सेटेलाइट टाउन से आपदा बात कर रही हूँ।
जी जी,
तो जी जी आपने मेरी एक दो फरमाइश पूरी की थी, आपने ब्रोस्ट बनाना भी सिखाया था और प्लेन केक भी बनाना सिखाया था, तो बहुत खुशी हुई मुझे।
हाँ हाँ,
लेकिन मेरी बच्ची की आपने एक फरमाइश लज़ानिया की पूरी नहीं की, वो जो ना जी
thank. लज़ानिया लज़ानिया मैं नेक्स्ट वीक बनाऊंगा। वो आपकी ना सारी रेसिपीज़ ये मेरी लिखी हुई है मेरे पास, स्टेप बाय स्टेप मैं सारी चीज़ें बनाता जा रहा हूँ ना, तो लज़ानिया इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक देखिएगा, ठीक है?
जी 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 और एक और फरमाइश है थोड़ी छोटी सी मेरी, और जिस वक्त भी पूरी करें, एक लब्बे शीरी मुझे बनाना सिखा दें। लब्बे शीरी मुझे नहीं आता बनाना, तो लब्बे शीरी ठीक है ना?
ठीक है, ठीक ठीक है, मैं नोट कर लेता हूँ, इंशाल्लाह जल्द बना दूंगा एक से दो वीक में, ठीक है?
जी जी thank you thank you okay अल्लाह हाफ़िज़।
Thank you, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।
ओके अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह हाफिज़। ये देखें, ये सारा मसाला हो गया है ड्राई रोस्ट, ठीक है। अब इसको हमने उतार देना है ग्राइंडर में। ये सारा ड्राई रोस्ट हो गया। इसको आपने ठंडा करके यूज़ करना है, लेकिन मैं यहाँ पे डायरेक्ट यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। ड्राई रोस्ट का यो मसालो हल्को हल्को, जलना नहीं चाहिए, ठीक है। मसाला हल्का हल्का ड्राई रोस्ट हो जाएगा तो इसको हमने डाल देना है ग्राइंडर में। आप ठंडा करके डालिएगा क्योंकि मेरे पास टाइम लिमिटेड होता है, तो मैं इसे डायरेक्ट बना रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया, थोड़ी हीट निकल जाए इसकी, तो इसको हमने क्या करना है, ग्राइंड करना है। ग्राइंड कैसे करना है, मोटा जैसे ग्राइंड होता है ना, कुटा हुआ, इस तरह का होना चाहिए, पाउडर नहीं बनाना। या इमाम दस्ते में आपने कूट लेना, उखरी मोरी में कुटे बैठो, ग्राइंड ना कजो, बारीक नॉर्मल रखजो, ठीक है। मैं इनमें हल्को हलाए पियो थोड़ा सो, थोड़ा थोड़ा हिला के, क्योंकि साबित लाल मिर्च, अगर साबित लाल मिर्च रोस्ट करके डाली, वरना कुटी लाल मिर्च आप डाल सकते हैं अलग से, जैसे हम साबित पिसी लाल मिर्च डालेंगे, ठीक है। ये हो गया सारा मसाला हमारा ड्राई रोस्ट तैयार। और इसके बाद हमने क्या करना है, एक बॉल लेना है बड़ा, इसमें डालनी है सारी वेजिटेबल्स। लेमन छः से आठ ले लें, चार चार पीस किए हुए, लीमा छः आठ चार चार पीस के, एक पाव गाजर इस तरह छील के लंबाई में कटिंग की हुई, एक पाव गाजर छिले लंबाई में कटिंग थियल, एक छोटा फूल गोभी का ले लें, अगर फूल गोभी नहीं पसंद है तो सिर्फ गाजर, हरी मिर्च और लेमन को भी यूज़ कर सकते हैं, तीन चीज़ों को, ठीक है। गोभी डाल दी, उसके बाद मूली डालेंगे, एक मूली ले लें। ये डालने के बाद हरी मिर्चें, हरी मिर्चों में तीन चार को कट लगा हुआ है, बाकी साबित हैं, ठीक है। सबको कट नहीं लगाएगा, वरना क्या होगा, बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाएगी इसमें, ठीक है। ये सब होने के बाद आपने क्या डालना है, इसमें हल्दी पाउडर, एक चाय का चम्मच, पिसी हुई लाल मिर्च भर के एक चाय का चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च ऑप्शनल है, कलर बहुत अच्छा आएगा, नहीं है तो ना डालें। नमक एक खाने का चम्मच जाएगा। पीठल गाढ़ा मिर्च हिकु चांहि जो चमचो, कश्मीरी गाढ़ा मिर्च हिकु चांहि जो चमचो ऐं लूण मां हिन में विधो आहे हिकु खाइण जो चमचो। ये वन टेबल स्पून और थोड़ा सा उससे ज़्यादा, ठीक है। ये तकरीबन सवा टेबल स्पून या तीन चाय के चम्मच जितना नमक चला गया, ठीक है। नमक डालने के बाद इसको हम खोलेंगे, ग्राइंड किया हुआ मसाला इसके अंदर सारा डाल देंगे, ड्राई रोस्ट किया हुआ, ठीक है। सारा ड्राई रोस्ट किया हुआ मसाला डालेंगे। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है रोस्ट किए हुए मसाले से। हल्का हल्का रोस्ट करके आपने इसमें डाल देना, जलना नहीं चाहिए, बस इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। ये सारा ड्राई रोस्ट मसाला चला गया। इसके बाद इसको हमने करना है मिक्स, ठीक है। मिक्स करके फिर इसको एक जार में आपने भर देना है, ठीक है। जार में भरने के बाद आपने इसको तीन दिन धूप में रखना है, लेकिन जिस जार में आप भरेंगे उसमें पानी का एक कतरा भी ना हो, बिल्कुल वॉश हुई गर्म पानी से धो के शीशे की जार होनी चाहिए। प्लास्टिक है तो बहुत अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा, हल्का वाला प्लास्टिक ना हो, ठीक है। ये देखें सब्जियां हमारी ऑलमोस्ट गल चुकी होंगी। चेक करेंगे सब्जियों को, मसाले के साथ बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, ठीक है। हाणे हिननि खे चेक कंदासीं भाॼियुनि खे। अच्छा, इसको आपने क्या करना है, तीन से चार दिन धूप में रखना है। अगर आजकल सर्दी है, ठंडी धूप है तो ज़्यादा रखें, पाँच से छः दिन धूप में रखें, ठीक है। फिर रात को अंदर कर लें क्योंकि ओस पड़ी होती है, ठंड होती है। कपड़ा बांध के ऊपर से ढक्कन बंद कर दें, लेकिन कपड़ा ढका हुआ ना हो, चारों तरफ से धूप लगनी चाहिए। पाँच से छः दिन बाद आपने रोज़ दो तीन दफ़ा आपने इसको हिलाना है, जार को हिलाते रहना हिलाते रहना। उसके बाद पाँच से छः दिन के बाद आपने, अगर तीन से चार दिन में गल जाती सर्दी है तो पाँच दिन भी लग सकते हैं। सरसों का ऑयल लेना है, तीन पाव से तीन पाव काफ़ी होगा। सरसों का ऑयल को आपने बॉयल करना है, अच्छी तरह बॉयल होगा, बॉयलिंग आएगी, चूल्हा बंद कर देना। फिर वो जिल इतना ठंडा हो जाए जितना आप मार्केट से लेके आते हैं रूम टेम्परेचर में सरसों का ऑयल, फिर आप वो इसमें ऑयल यूज़ करेंगे, ठीक है। ऑयल डाल के इसके अंदर फिर उसको एक दफ़ा हिलाएंगे ढक्कन लगा के, फिर आपने चार पाँच दिन छोड़ देना, चार दिन कम से कम धूप में रखना है। ज़बरदस्त हमारा ये अचार तैयार हो जाएगा मिक्स वेजिटेबल का वेज ऑयल वाला अचार, ठीक है। हाणे ही ॾिसंदो भाॼियूं हिते ॻरी वयूं आहिनि त पोइ असां छा कंदासीं, हिन में विझंदासीं दही। अब इस यहाँ पे चेक करते ही देखिए आलू ये गल चुका है, ठीक है। ये आपके सामने एक एक सब्ज़ी दिखा रहा हूँ। ये गाजर गल चुकी है, हलवा नहीं बनना चाहिए, ठीक है। गोभी उठाते हैं, गोभी भी गल चुकी है, ठीक है। सारी वेजिटेबल्स गलने के बाद इसमें डालेंगे दही, चार खाने के चम्मच दही चली गई, चार खाने का चमचा दही, फोर टेबल स्पून दही डाली और चूल्हा तेज़ कर दूंगा ताकि दही डालने के बाद चूल्हा तेज़ कर दिया मैंने, ठीक है, ताकि दही का पानी खुश्क हो जाए। ॾही विझण खां पोइ चूल्हो तेज़ कंदो ताकि ॾही जो पानी खुश्क थी वञे। दही का पानी। अब हम डालेंगे कसूरी मेथी, खुश्क मेथी एक चाय का चम्मच हाथ में लेके इस तरह मसल के आपने खुश्क मेथी डाल देनी है। खुश्क मेथी डालने के बाद आपने जैसे दही का पानी खुश्क हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे फ्राई किए हुए टमाटर का पेस्ट, जो चार खाने के चम्मच या तीन खाने के चम्मच के साथ हमने डेढ़ पाव टमाटर पेस्ट बनाया था, फ्राई किए थे, ये सारे इसके अंदर ऐड करेंगे जब दही का पानी खुश्क हो जाएगा, ठीक है। ॾही जो पानी खुश्क थी वियो, कसूरी मेथी विधी, ही टमाटा सॼा इन जे अंदरि विधा ऐं इनखे मां मिक्स कयां थो। वठूं था हिकिड़ी शॉर्ट ब्रेक, ब्रेक खां पोइ अची रेसिपी कंटिन्यू कयूं था। Welcome back नाज़रीन, ब्रेक ते वञण खां पहिरीं तव्हांजे साम्हूं जेका हिते मां टमाटा ऐड कया, ठीक है, टमाटरनि जो पेस्ट ऐड कयो ऐं हिनखे मां ढक न ॾिनो आहे। टमाटर का पेस्ट ऐड करने के बाद इसको हमने कवर नहीं करना है क्योंकि सब्जियां हमारी गल चुकी हैं, टमाटर हमने अलग से फ्राई किए हुए हैं, ठीक है। ये चीज़ ज़रूर ख्याल रखिएगा, टमाटर आपने अलग से फ्राई किए हुए होंगे और इसमें टमाटर कच्चे नहीं डलेंगे। इस स्टेप को फॉलो करेंगी तो बड़ी ज़बरदस्त वेजिटेबल कढ़ाई बनेगी, ठीक है। आपकी का सब्ज़ी अगर कम करती हैं तो फिर आप अगर ये तकरीबन सब्ज़ी सारी मिला के तीन पाव के करीब थी, ठीक है। अगर आप सब्ज़ी कम करेंगी तो फिर आपने क्या करना है, मसाला अगर एक पाव के करीब सब्ज़ी कम मेंबर्स हैं तो मसाला दो खाने के चम्मच डालिएगा। मैंने यहाँ पे चार खाने। अब हम इसमें फ्लेवर देने के लिए Chicken का यहाँ डालेंगे मसाको Chicken पाउडर। मसाको Chicken पाउडर इसके अंदर जाएगा पूरा एक साशे। बड़ा ज़बरदस्त फ्लेवर आता है Chicken पाउडर से। आप Chicken पाउडर इसमें डालेंगी तो बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर निकल के आएगा। तो मैं इसमें डालूंगा, जब आप देखेंगे ऑयल ऊपर आने लगा है, मसाको Chicken पाउडर का एक पूरा साशे इसके अंदर ऐड कर देंगे। मसाको Chicken पाउडर जो सॼो साशे हिन में ऐड करे छॾींदासीं, इससे बड़ा ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा, बिल्कुल ऐसे लगेगा कि आप Chicken कढ़ाई खा रहे हैं, ठीक है। मसाको Chicken पाउडर डाल दिया क्योंकि मैंने इसमें नमक नहीं डाला, ये आपने देखा होगा नमक ऐड नहीं किया। साशे में जो मसाला था उसमें अपना सॉल्ट था। ज़्यादा चम्मच ज़ोर ज़ोर से नहीं चलाना है क्योंकि ये हलवा बन जाएगी सब्ज़ी। अब देखेंगे ऑयल सेपरेट होना शुरू हो गया है, तो आप इसमें क्या डालने वाले हैं, आपने इसमें डालना है हरी मिर्चें साबित मोटी वाली, जैसे हम कढ़ाई गोश्त में डालते हैं, चार से पाँच, ठीक है। साबित साबित मिर्च विझंदासीं चार खां पंज, जीअं कढ़ाई गोश्त में विझंदा आहियूं। इहो विझण खां पोइ तव्हां हिन में विझंदो साई बसर अधु कप, हरी प्याज एक स्टिक ले लें, हाफ कप जितनी हरी प्याज आपने इसमें ऐड कर देनी। इससे बड़ा ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। लास्ट में ये चीज़ें डालनी है। हरी प्याज डालने के बाद आप इसमें क्या डालेंगी, लेमन का जूस। लेमन छोटा ले लें आधा, यानी एक टेबल स्पून जितना लेमन का जूस, हिकु खाइण जो चमचो लीमे जो रस, एक टेबल स्पून लेमन का जूस डाला। अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए कवर कर रहा हूँ ताकि हरी मिर्चों का कलर चेंज होगा। आगे का प्रोसेस बताता हूँ, फिर कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब, कैसे हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं महरीन खालिद बात कर रही हूँ गुलशन कराची से।
जी
आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है और मैं बेसिकली हूँ उर्दू स्पीकिंग, लेकिन आपका प्रोग्राम देखने में मुझे बहुत आसानी इसलिए रहती है।
Thank you thank you, जज़ाकल्लाह। कोई फरमाइश करनी है आपने? कराची से बात कर रही हैं?
हाँ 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 जी जी, कराची से बात कर रही हूँ। मुझे एक फरमाइश ये करनी है कि आप जैसे सब्जियों का अचार बता रहे हैं, मुझे सिर्फ आपसे ये पूछना है कि पिकल्ड वेजिटेबल्स होती हैं, जैसे अ, अ, खीरे को पिकल्ड करके रख दिया आपको, या सिरके में भिगो के रखते हैं, उसमें क्या रेशियो होता है, पानी डलता है या नहीं डलता, सिरका कितना डालना है? और ये छोटी छोटी से प्याजें होती है ना, उनको लेके भी अ, वो सिरके में भिगो दिया जाता है।
एक दफ़ा एक दफ़ा एक दफ़ा दोबारा बताइएगा, आपकी आवाज़ ना मुझे समझ नहीं आती, आप बताएं क्या कह रहे हैं।
तो मैं आपसे कह रही हूँ कि आप मुझे ना वो सिरके में भीगी हुई सब्जियाँ होती है ना, जिनको कितने दिनों तक सिरके में भिगो देते हैं, तो पिकल्ड वेजिटेबल जिसे कहते हैं हम, जैसे सैलेड में यूज होती है ना जो।
हाँ हाँ, कौन कौन सी सब्जियां बता दें?
खीरा है और गाजर है, प्याज है, ये चीजें।
ठीक है, ये आप क्या चाहनी, क्या करना चाहिए इनको?
इनको पिकल्ड कर, जैसे सिरके में भीगी भीगी हुई होती है ना, ये सिरके में भिगो के कुछ दिन तक रख देते हैं, तो वो जैसे एलापीनो आती है ना पिज्जे में जो डलती है,
हाँ हाँ, विनेगर में डलते हैं एलोपिनो। हाँ
वो किस तरह से बनती है, सिरके में कहते हैं भिगोते हैं।
अच्छा, वो वाला बनाना, वो सेम आप विनेगर में डिप करेंगी इसी तरह ऑनियन को, ठीक है, सिरके में, और जो खीरा है क्यूकम्बर को स्लाइस में मोटे मोटे कर दें या फिर आप स्टिक्स बना दें, उसकी मोटी कीजिएगा, पतली नहीं, वो हलवा बन जाएगी।
जी जी। हाँ
और ये जो हेलोपिनो के लिए आप लोग जो लेंगे, चिली लेंगे ना, मोटी वाली लीजिएगा, बारीक नहीं।
हाँ हाँ।
उसके बीज निकाल, कट लगा के उसके बीज निकाल के उसको थोड़ी दो मिनट नमक लगा के रखिएगा, उसके बाद आप उसको वॉश करके ना ठंडे पानी से फिर वो डालिएगा, फिर विनेगर डालिएगा।
अच्छा सिर जी। अच्छा, तो ये पूरा सिरके की बोतल में, मतलब इसमें पानी नहीं डलता खाली?
नहीं, पानी का एक कतरा भी नहीं डलेगा, ना सॉल्ट डलेगा, ना कोई चीज़ डलेगी इसमें।
अच्छा, राइट। शुक्रिया, आपका प्रोग्राम में बहुत मुझे कॉल करने की ख्वाहिश थी और thank you so much.
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, जज़ाकल्लाह, thank you, अल्लाह हाफिज़। अच्छा, ये अचार मैंने भरवा दिया है जार में, ये भी मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। ये जार में भरवा दिया जिसको हमने मसाला लगाया था, ये अब आप देखेंगे कितना ज़बरदस्त लग रहा है। हे ॾिसो, हे खटाण आहे जेको बरनी में और विझी छॾियो आहे, ठीक है। जार में डालने के बाद आपने इसको धूप में रखना है, ठीक है। ये जार में भरने के बाद आपने इसको धूप में रखना है। धूप में रखेंगे कितना, आपने तीन से चार दिन धूप में रखना है, यानी सुबह रखेंगे, शाम को मगरिब की अजान से पहले आपने अंदर रख देना है, क्योंकि बाहर आजकल ठंड है तो वो ओस पड़ रही होती है और नमी होती है हवा की, तो वो ख़राब हो जाएगा। बस इसको अंदर रखें, फिर सुबह उठते ही फ़ौरन इसको धूप में रखें। इस तरह तीन चार दिन, कराची का तो मौसम है वैसा कि धूप तेज़ है, इंटीरियर में या पंजाब में या आगे सरहद में जहाँ मरी वगैरह साइड पर अगर आप बना रही है, एबटाबाद में ख़ासकर जिनकी फरमाइश थी अकीला की, तो आपके पास धूप मुझे लगता है बहुत कम होगी, तो इसको फिर आपने अच्छा टाइम देना है। और फिर इसमें ऑयल डालेंगी चार पाँच दिन बाद, लेकिन ऑयल को आपने बॉयल करके ठंडा करके डालना। अब वेजिटेबल्स का कवर हटा दिया, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई, कैसे हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक, अभी मैंने आपका नाम लिया, आपकी कॉल आ गई।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल। आप अभी लाइट आई है तो आप इसकी रेसिपी रिपीट कर देना अचार की।
मैं बिल्कुल अभी रिपीट कराऊंगा, फिर ब्रेक के बाद भी एक दफ़ा रिपीट करा दूंगा, पूरी रेसिपी लिख दीजिएगा, ठीक है?
ठीक है ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया।
कोई बात नहीं, अपना ख्याल रखिएगा बहुत सारा, ठीक है? Thank you, अल्लाह हाफ़िज़।
Thank you thank you, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़। अब आप देखेंगे हरी मिर्चों का कलर चेंज हो गया, क्रीम डालेंगे, फ्रेश क्रीम इसमें जाएगी कितनी, तीन से चार टेबल स्पून। फ्रेश क्रीम से आप लोग ये ना समझे कि मीठा फ्लेवर आएगा या अजीब सी लगेगी सब्ज़ी में क्यों डाल रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त। ये रेस्टोरेंट्स में जो इतनी एक्सपेंसिव हम जाके वेजिटेबल्स खाते हैं वो क्रीम का ही टेस्ट आ रहा होता है, ठीक है। तीन से चार चमचे टेट्रा पैक नहीं है तो दूध के ऊपर जो मलाई जमती है आप वो भी डाल सकती हैं। क्रीम डाल के आपने हल्के हाथ से इसको मिक्स करना है। क्रीम ज़रूर डालिएगा, क्रीम से फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। जिन लोगों को नहीं पसंद क्रीम वो भले ना डालें, ठीक है। जेको क्रीम ना विझण चाहे न विझो, लेकिन क्रीम खां इन में ॾाढो ज़बरदस्त फ्लेवर ईंदो आहे, ठीकु आहे। क्रीम विझी इनखे मिक्स कंदासीं ऐं हाणे मां इन में विझंदमि सावा धाणा। अब मैं इसमें डालूंगा हरा धनिया। ये वेजिटेबल रेसिपी जो है विंटर की Special Recipe है, पराठों के साथ, चावलों के साथ आप खाएं, रोटी के साथ खाएं, नान के साथ बहुत ज़बरदस्त लगेगी, ठीक है। इसको आप हल्का सा मिक्स करेंगी, बिल्कुल डिफरेंट यूनिक रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर क्रीम नहीं पसंद तो आप ना डालें। अब चूल्हा मैंने तेज़ करना है ताकि जो इसका ऑयल है वो सेपरेट हो जाए, ठीक है। आखिर में हम इसके ऊपर डालेंगे अदरक, थोड़ी सी जैसे डालते हैं ऐसे लच्छा बना के, ठीक है। ये हो गई और इसको फिर हम कर देंगे डिश आउट, ठीक है। ज़बरदस्त असांजी वेजिटेबल कढ़ाई तैयार थी वई आहे ऐं इनखे कढी था वठूं। और उसके बाद हम बनाते हैं हलवा, ब्रेड का, डबल रोटी का हलवा, ठीक है। इसको बस हल्का सा मैंने तेज़ आंच किया ताकि थोड़ा सा ऑयल शाइनिंग आना शुरू हो जाए, ठीक है। क्रीम और घुमाना नहीं है बहुत ज़्यादा, स्पून नहीं चलाना। तेज़ पत्ता ये जैसे ऊपर आ रहा होता है, तेज़ पत्ता आपने निकाल देना। तेज़ पत्ते का फ्लेवर चाहिए तो वो हमने ले लिया इसमें। तेज़ पत्ते जो मैंने इसमें डाले थे दो से तीन, वो मैंने गार्बेज डिश आउट इसमें से निकाल दिए, ठीक है, गार्बेज कर दिया। ये देखिए ज़बरदस्त हमारी ये हांडी की तरह आपको लगेगी बिल्कुल जब आप ये खाएंगे कढ़ाई, ठीक है। बस अब मैंने चूल्हा बंद कर देना है और इसको हम डिश आउट करते हैं।
बहुत अच्छी सब्जियां आई हुई, आप ऑप्शनल हैं सब्जियां, आपको जो पसंद हो आप वो डालें, ठीक है। सिर्फ चार सब्जियों से भी आप बना सकती हैं, लेकिन अगर आपको लौकी नहीं पसंद है, शलजम नहीं पसंद है, तो आप इसमें क्या ऐड करेंगी, आपने इसमें सिर्फ आलू, मटर, गाजर, फूल गोभी, शिमला मिर्च इससे बना लें, ठीक है। सेम की फली भी डाल सकते हैं, ये बड़ी ज़बरदस्त है। मेरे घर में इस तरह की बनती है अक्सर वेजिटेबल्स, हमारे घर में बहुत बनती हैं, वीक में एक दफ़ा दो दफ़ा ज़रूर बनाते हैं, और फिर वो नान के साथ ज़्यादा या पराठों के साथ खाई जाती है। साबित लाल मिर्च का जो इसमें भगार बनाया हुआ है, टूटी हुई है, उसका आपको ख़ुद अंदाज़ा हो जाएगा कि इसके अंदर क्या फ्लेवर आ रहा होगा, ठीक है। ये मैंने निकाल दी है वेजिटेबल कढ़ाई, ठीक है। लौंगी मिर्च जेका विधा आहिनि हुनजो ॾाढो ज़बरदस्त हिन जे अंदरि फ्लेवर ईंदो आहे, हे तव्हां ज़रूरु ट्राई कजो। ऐं हाणे खटाण भी असांजी तैयार थी वई, अचार भी तैयार हो गया। अब हम बनाते हैं ब्रेड का हलवा, ठीक है। ये हमारी दो Recipes कंप्लीट हो गई। इसके सेंटर में लेमन का एक स्लाइस रख देते हैं, ठीक है। ब्रेड के हलवे के लिए हमें क्या चाहिए, डबल रोटी के स्लाइसेस। डबल रोटी के आपने स्लाइसेस लेने हैं और डबल रोटी के स्लाइसेस को आपने फ्राई करना है। काउंटर क्लियर कर दूं ताकि चॉपिंग बोर्ड पे इसको हम कटिंग करेंगे, ठीक है। ये डबल रोटी के स्लाइसेस ले लिए, छः ले लें, आठ ले लें, छोटे बड़े जो भी मिक्स हों, ठीक है। ये इस तरह आपने क्यूब्स में कटिंग कर देना है। डबल रोटी खे इन तरीक़े सां पीसेस करे छॾिजो, क्यूब्स में कटिंग करे छॾिजो। तकरीबन छः से आठ स्लाइस होने चाहिए। बड़े हैं तो आठ छः ले लें, छोटे हैं तो आठ से दस ले लें। इस तरह आपने कर दिया। अब हम क्या करेंगे, जिसमें हमने बनाने हैं, जिसमें हमने हलवा बनाना है, ये यहाँ रख देते हैं। इसमें हम डालेंगे बनास्पति घी, ठीक है। हलवा हमेशा घी से बनाया करें। पानी ड्राई कर दें, पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑयल में घी में पानी जाता है तो फिर सारे छींटे हमारे ऊपर आ रहे होते हैं। अब हमने क्या करना है, इसमें डालना है बनास्पति घी हाफ कप, देसी घी में भी कर सकते हैं अगर है तो, ठीक है। आधे कप बनास्पति घी भी दो। जैसे घी गर्म होगा इसमें डबल रोटी के स्लाइसेस डाल के स्लाइसेस को फ्राई करेंगे। गोल्डन फ्राई हो जाएगा तो फिर स्लाइसेस को आपने निकाल देना है, ठीक है। बहुत ज़बरदस्त बनेगा डबल रोटी का हलवा। गुड़ के साथ बना रहा हूँ, चाहे तो चीनी के साथ बनाएं, सर्दियाँ हैं तो गुड़ का मज़ा अलग ही होता है खाने में सर्दियों में गुड़ वाली चीज़ों का, तो ये मैं गुड़ के साथ बना रहा हूँ। आप इसको चाहें तो ची वैसे ही चीनी के साथ ही बनता है, लेकिन मैं थोड़ा चेंज करके बना रहा हूँ। जैसे यहाँ पे आपने देखा घी गर्म हुआ, डबल रोटी के स्लाइसेस आपने उठाए और इसमें डालना शुरू कर दिया। डबल रोटी जा स्लाइसेस हिन में खणी विझंदो, उनको करेंगे फ्राई, ठीक है। गोल्डन कलर आएगा, जैसे हम शाही टुकड़ों के लिए करते हैं इस तरह आपने इसको फ्राई करना है। कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
सलाम फैसल भाई, कैसी हैं?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं वशमा बात कर रही हूँ मलिकवाल से।
मलिकवाल से। कैसी हैं आप? ठीक हैं?
जी मैं ठीक हूँ। मैंने आपको thank you कहना था, आपने मेरी रेसिपी बनाई थी।
क्या कह रही हैं?
मैंने कहा है मैंने आपको thank you कहना था ना, आपने मेरी फरमाइश पूरी की थी।
कौन सी फरमाइश?
वो जो आपने बनाए थे गुलाब जामुन।
हाँ हाँ हाँ, देखे थे आपने?
जी मैंने थोड़े से देखे थे, आ, हमारे सिग्नल चले गए थे ना, उसके बाद फिर हमारा चैनल ही चला गया था, इस वजह से आपसे बात नहीं हो सकी।
ओके, तो फिर अब आप कैसे देखेंगी रेसिपी? यूट्यूब पे देख लें।
नहीं, आप हमारे पास मोबाइल नहीं है ना, आप थोड़ी सी रिपीट कर देंगे?
मैं रिपीट अभी तो देखता हूँ, मैं मैंने मेजरमेंट से बनाता हूँ ना, तो मैं ये कर लूँ, अगर टाइम होगा तो मैं रिपीट करा देता हूँ, ठीक है?
जी thank you.
चलें, thank you, अपना ख्याल रखिएगा। ठीक है, ये देखें, इसको आपने फ्राई करना है अच्छी तरह, हाफ कप बनास्पति घी के साथ ये आपने फ्राई करने, ये गोल्डन फ्राई हो जाएंगे, ठीक है। ये गोल्डन फ्राई थी विंदा। फिर इसको आपने क्या करना है, इस तरह तोड़ना शुरू करना है। निकाल के भी कर सकते हैं हाथ से, मैं इसको यहीं पे तोड़ना शुरू कर रहा हूँ ताकि टाइम भी बचे हमारा, ये बिल्कुल इसमें सॉफ्ट हो जाएंगे। पहले इनको अच्छी तरह क्रिस्पी सा फ्राई करना है। ये देखें, इसका कलर ऐसा आना चाहिए डबल रोटी का। डबल रोटी जो कलर हीअं अचणु खपे, घी में करणो आहे, ऑयल ना खणजो, ऑयल नहीं लीजिएगा, घी में आपने करना है। अभी जैसे फ्राई हो गया ब्रेड अच्छी तरह, अब चूल्हा बिल्कुल हल्का कर दिया, ठीक है। अब मैं इसमें डालूंगा दूध एक कप। एक कप दूध डालने के साथ ही मैं इसमें डालूंगा गुड़ पिसा हुआ एक कप। एक कप दूध, एक कप पिसा हुआ गुड़। गुड़ दूध में जाके सॉफ्ट होगा, मेल्ट होना शुरू हो जाएगा, जल्दी बनने वाला हलवा है, ठीक है। ये देखें, बहुत मज़े का बनेगा। गुड़ भी तो, और इसको फिर आपने तोड़ना शुरू करना है इस तरह। गुड़ का जो शीरा बनेगा उसमें ये ब्रेड गलता जाएगा, ठीक है। चीनी डालना चाहती हैं चीनी में बनाए, लेकिन गुड़ से ज़्यादा टेस्ट आता है, इसलिए मैंने गुड़ ऐड किया। अब इसमें हम डालेंगे इलायची का पाउडर। दस बारह पंद्रह इलायचियाँ ले लें, कूट के इसमें डाल दें छिलके के साथ। बगैर छिलके के इलायची कभी भी यूज़ ना किया करें दाने, क्योंकि छिलके में ज़्यादा खुशबू होती है बनिस्बत दाने के, ठीक है। ये देखें, इलायची डाल दी, इसमें बड़ी ज़बरदस्ती खुशबू आने लगेगी। इसको आपने इसी तरह पकाते रहना। ये देखें, इस तरह दाना दाना हो जाएगा, ये हलवा बड़ा ज़बरदस्त बनेगा, घी सेपरेट होना शुरू हो जाएगा। अब मैं इसमें डालूंगा केवड़ा वाटर, ठीक है। केवड़ा वाटर नहीं है तो एक चाय का चम्मच, और अगर केवड़ा वाटर नहीं है तो केवड़ा एसेंस मिलता है, छोटी सी शीशी होती है आ, उसकी शीशे की जो बॉटल होती है छोटी वाली ना, तो वो आप लेंगी तो उसमें से दो तीन ड्रॉप डालिएगा। अगर ज़्यादा डाला तो ऐसे लगेगा आप अगरबत्ती खा रहे हैं, अगरबत्ती की तरह टेस्ट आना शुरू हो जाता है, तो फिर इसलिए बिल्कुल कम ड्रॉप्स में। केवड़ा एसेंस आहे नंढी शीशी में त पोइ उहो तव्हां कीअं विझंदो, उहो तव्हां विझंदो सफ़ा घटि, ॿ खां टे कतरा, ऐं पाणी वारो केवड़ा वाटर मिले थो, केवड़े जो पाणी उहो विझंदो। अगर ये भी ना आहे त अर्के गुलाब विझी छॾिजो हिकु चांहि जो चमचो। अगर ये नहीं तो अर्के गुलाब भी डाल सकती हैं, उससे भी फ्लेवर आता है, एक चाय का चम्मच।
ये देखें कितना ज़बरदस्त हमारा हलवा तैयार होता जा रहा है। क्विक रेसिपी है। ब्रेक में कितना टाइम है असांजे जी? अच्छी तरह आपने इसको मिक्स करना है और इसको भूनते रहना। हाँ, अच्छी तरह मिक्स करना, चंगी तरह मिक्स कंदो। उसके बाद हम ब्रेक पे जाएंगे, तो ब्रेक के बाद आके मैंने अचार की रेसिपी रिपीट करानी है, ठीक है। बहुत इजी है, देखें इसकी खुशबू बड़ी ज़बरदस्त आ रही। चीनी से बेस्ट है आप गुड़ में डालें, अगर गुड़ आपके पास पिसा हुआ नहीं है तो उसको तोड़ लें गुड़ को, ठीक है, थोड़ा तोड़ के फिर आप डालें। नहीं तो फिर क्या करें, दूध में एक कप दूध में आपने गुड़ डाल देनी है, डलियाँ तोड़ के, फिर वो जब मेल्ट होना शुरू हो जाएंगे फिर आप उसमें ब्रेड दोबारा डालें, वो भी ईजी तरीका है, ठीक है। अगरि गुड़ जी मिठाई ना आहे त पोइ साबित गुड़ आहे त पोइ हुनखे खीर सां गॾु थोरो नरम कजो, पाणी बिल्कुलु न वेंदो हिन में, ठीक आहे। हिनखे चङी तरह फ्राई कंदासीं, कड़क थियणु शुरू थी वेंदो। ये अच्छी तरह फ्राई होगा और ये कड़क होना शुरू हो जाएगा हलवा, ठीक है। क्रिस्पी सा बनेगा, बड़ा ज़बरदस्त सा ब्रेड का हलवा। आपको लगेगा नहीं कि ब्रेड का हलवा खा रहे हैं, आपको बिल्कुल डिफरेंट रेसिपी लगेगी। कितना ज़बरदस्त इसका कलर आ रहा है। ब्रेक का टाइम हुआ है, मैं इसी इसको इसी तरह पाँच मिनट लगाना है टोटल भूनने में। घी जब तक सेपरेट हो रहा है मैं इसको भूनता जाऊँगा। एक शॉर्ट ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद आके रेसिपी कंटिन्यू करते हैं। Welcome back नाज़रीन, ब्रेक ते वञण खां पहिरीं तव्हांजे साम्हूं जेको हलवो ठहे पियो, ॾिसो ज़बरदस्त दानेदार हलवो तैयार थी वियो, ठीक है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त हलवा तैयार हो रहा है इस तरह का। ये हल्की आंच पे भूनते भूनते काफ़ी टाइम हो गया। अब क्या करेंगे, इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम, क्योंकि फ्रेश क्रीम इससे इसमें बड़ा ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे मैं डालूंगा चार खाने के चम्मच फ्रेश क्रीम, ठीक है। Four table spoon fresh cream जाएगी इसमें। और अगर फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप उसके बगैर भी खा सकते हैं, लेकिन ओरिजिनल जो ये रेसिपी है फ्रेश क्रीम से ही बड़ा ज़बरदस्त इसका फ्लेवर आता है डबल रोटी के हलवे का, ठीक है। चार खाने के चम्मच ये डाला। अब इसको दो तीन मिनट और भुनेंगे जब तक ये क्रीम बिल्कुल इसके अंदर जज़्ब हो जाए और घी सेपरेट होना शुरू हो जाए, ठीक है। क्रीम जॾहिं हिन जे अंदरि बिल्कुलु जज़्ब थी वेंदी, चार खाणे जा चमचा क्रीम विझंदो ऐं क्रीम ॿ मिनट पचाईंदो त ही बिल्कुलु घी छॾण शुरू थी वेंदो। ये बिल्कुल घी सेपरेट होना शुरू हो गया। फिर निकाल के इसके ऊपर पिस्ता बादाम डाल दें। आ, मैं रेसिपी रिपीट करा रहा हूँ अचार का। अकीला ने भी कॉल की थी एबटाबाद से, जिनकी फरमाइश भी थी अचार की। वेजिटेबल अचार के लिए आपने लेनी है एक पाव गाजरें, छील के धो के छील के फिर उसको बारीक लंबी लंबी जैसे गाजर अचार में डालते हैं इस तरह कटिंग कर देनी है। और फिर अपने फैला के खुश्क भी करना है, पानी खुश्क करना है, पंखे के नीचे रख लें। पंखा तो अब नहीं चला सकेंगे, सर्दी बहुत है, तो उसको कपड़े मलमल के कपड़े से सब चीज़ों को अच्छी तरह खुश्क करना है। फूल गोभी ले लें एक मीडियम साइज़ का पीस, फूल तोड़ लें उसके और उसको भी आपने अच्छी तरह धो के फिर खुश्क करना है। खुश्क आपने बिल्कुल करना है, इसमें बिल्कुल बेवकूफ़ी नहीं कीजिएगा। अगर आपने खुश्क नहीं किया सारा अचार में जाला फफूंदी लग जाएगी। उसके बाद मूली भी इसी तरह एक लेके कर लेंगी। लेमन आठ लेने, उसके चार चार स्लाइस करने धोने के बाद। और उसके बाद आपने क्या करना, हरी मिर्च दस बारह पंद्रह जो पसंद हो वो कुछ में कट लगाते कुछ साबित रख लें। सब धोने के बाद खुश्क करके आपने एक बॉल में डाल देना है। कॉल लेते हैं फिर बताता हूँ रेसिपी आगे। अस्सलाम वालेकुम।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
भाउ, तव्हांजो प्रोग्राम ॾाढो सुठो आहे।
महिरबानी। केरु ऐं किथां ॻाल्हायो पिया दी?
असां सखर मां भाउ।
जी, कुझु चवणु चाहींदो?
तव्हां जेको कुझु ठाहियो आहे न, इहो सभु बहितरीन आहे।
बहितरीन आहे। चलो महिरबानी।
ऐं तव्हां जेके रेसिपी ठाहींदा आहियो न, असां उहो सभु ट्राई करे ॾिसंदा बि आहियूं, ॾाढी भलियूं थींदियूं आहिनि।
ठा महिरबानी अदी, का फरमाइश करणी आहे?
हा, असांखे न सूजीअ जो जेको हलवो हूंदो आहे न, उहो जेको हिकिड़ो आम, जी जी,
सूजी जो कहिड़ो सूजी जो हलवो अदी?
जेको तव्हां उन ॾींहुं ठाहियो न, असांजी लाइट कोन हुई।
मां कहिड़ो ठाहियो सूजी जो हलवो, मूंखे यादि न पियो अचे।
हा, तव्हां ठाहियो ॾाढो बहितरीन हुयो उहो, असांजे दोस्तनि ठाहियो, पर मां चयो मां पाण ॾिसां तव्हां ठाहियो ॿीहर जेकर।
हा हा त अदी हाणे तव्हां यूट्यूब ते ॾिसी वठिजो, उते तव्हांखे रेसिपी मिली वेंदी,
हलो ठीकु आहे।
ठीकु आहे। न त मुंहिंजो व्हाट्सअप नंबर मां डेली ॿुधाईंदो, हुन ते व्हाट्सअप करे छॾिजो, मैसेज करे छॾिजो, वॉइस मैसेज या मैसेज करे छॾिजो, त मां हुते तव्हांखे हुनजी लिंक सेंड करे छॾींदमि, ठीकु आहे अदी? ओके, ये देखें निकाल लिया, बिल्कुल ड्राई फॉर्म में आ गया। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे चॉप किया हुआ, बारीक चॉप किया हुआ बादाम। देखिए बादाम नहीं है तो आप उसके बगैर भी खा सकते हैं, लेकिन बादाम से खूबसूरती आ जाती है। ज़रूरी नहीं ड्राई फ्रूट डालें, महंगाई बहुत ज़्यादा है, आसमान को जा रही है, तो नॉर्मल मैं इसीलिए नॉर्मल चीज़ें बनवाना बनाना सिखाता हूँ ताकि आप लोग हर चीज़ को एंजॉय कर सकें। बच्चे भी शौक़ से खाते हैं। घर में कोई मेहमान आ जाता है तो आप ब्रेड का हलवा बनाएं, और अगर क्रीम नहीं है परेशान ना हो, आप उसके बगैर भी बनाएंगी, बहुत ज़बरदस्त लगेगी। लेकिन ब्रेड के आ, क्रीम से थोड़ा टेस्ट निकल के आता है, मैं इसलिए डालता हूँ, लेकिन अगर नहीं है तो परेशान ना हो, आप बगैर क्रीम के भी बनाएंगी डबल रोटी आठ स्लाइस का ये हलवा बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा, ठीक है। ये हमारी तीनों रेसिपीज़ हो गई कंप्लीट। और मैं बता रहा था अचार की रेसिपी दोबारा बताता हूँ, जिन जिन्होंने नोट नहीं की तो नोट कर लीजिएगा। अचार बनाने के लिए हमने एक गाजर लेना है, और सॉरी एक पाव गाजर लेना है, धो के छील के उसके फिर लंबाई में कटिंग करना है। इसी तरह मूली लेनी है, छील के लंबाई में कटिंग करनी है। अब सब्ज़ी आपकी मर्ज़ी, आप डालें जो जो डालना चाहती हैं वो डालें। उसके बाद हमने गोभी डाली थी, एक के फूल तोड़ लिए थे, ठीक है। लेमन आठ लिए थे, देसी लेमन होना चाहिए, जमेरी जो आती है बारीक वाली वो लेमन नहीं होता, वो जमेरी होती है, गला ख़राब करती है, ठीक है। मोटे थोड़े देसी वाले लेमन दिखेगा, मोटी स्किन वाले, बहुत बड़े ना हो, नॉर्मल साइज़ के, वो चार चार पीस कर दीजिएगा लंबाई में। उसके बाद आपने हरी मिर्चें लेनी है, तेज़ वाली ले लें, नॉर्मल वाली ले लें, वो आपकी मर्ज़ी है। बारह पंद्रह बीस जितनी आपको चाहिए। आधी को आपने उसमें पाँच छः को कट लगाना है, साबित रखना है, और बाकी साबित रखनी, सिर्फ कट लगाना है। सब सब्जियों को धो के कपड़े से खुश्क करके बिल्कुल आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पानी का एक कतरा भी इसमें नहीं है, नमी नहीं है, तो फिर आपने सारे प्याले में डालनी है। हल्दी पाउडर एक चाय का चम्मच भर के डालेंगी, नमक दो से तीन चाय के चम्मच भर के डालेंगी, ठीक है। उसके बाद आपने पिसी हुई लाल मिर्च भर के डालनी है एक चाय का चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च, देगी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है तो ठीक है, वरना ना डालें, वो मैंने डाली थी एक चाय का चम्मच। ये सब चीज़ें डालने के बाद आपने मिक्स करना। उसके बाद एक मसाला हमने रोस्ट किया था जिसमें तीन खान से चार खाने के चम्मच जितनी राई, एक चाय का चम्मच कलौंजी, एक चाय का चम्मच मेथी दाना, ठीक है। चार खाने के चम्मच राई, एक चाय का चम्मच कलौंजी, एक चाय का चम्मच मेथी दाना, तीन खाने के चम्मच सौंफ, तीन खाने के चम्मच सौंफ डाल के फिर आप डालेंगे एक चाय का चम्मच ज़ीरा, साबित धनिया गोल वाला जो होता है वो दो खाने के चम्मच, ठीक है, या डेढ़ खाने का चम्मच। सूखी लाल मिर्च जो होती है, सूखी लाल मिर्च जो गोल वाली या साबित वाली लंबी वाली, आपने पाँच छः ले लेनी है, पाँच ले लें काफ़ी हो जाएंगी। इन सबको रोस्ट करना है, हल्का सा रोस्ट करने के बाद ठंडा करना है, ग्राइंड कर लें या मोटा मोटा कूट लें दरदरा सा, सारा मसाला उसमें डाल देना। फिर सब चीज़ों को मिक्स करना है, मिक्स करके जार में डाल दें। उसके बाद आपने इसको कवर करके तीन से चार पाँच दिन तक आपने धूप में रखना है, क्योंकि सब्जियां सख्त हैं, ये टाइम लेंगी। उसके बाद पाँच दिन जब गुजर जाए तो फिर अगर इसमें आप सिरके वाला अचार बनाना चाहती हैं तो एक लीटर नॉर्मल वाला जो सिरका हम चाइनीज़ में यूज़ करते हैं ना, बोतल मिलती, वो डाल दें, सिरके वाला अचार बन जाएगा, पानी नहीं जाएगा फिर भी वो। फिर आप सिरके वाला अचार बनाने के लिए वो डाल देंगी और उसको कवर करके आपने तीन दिन रखना है, ज़बरदस्त सिरके का अचार बन जाएगा। अगर Oil Ka Achar बनाना चाहती हैं तो फिर एक से डेढ़ लीटर, एक लीटर सॉरी तीन पाव से एक लीटर जितना ऑयल लेना है सरसों का, बॉयल करना। ऑयल जब अच्छी तरह बॉयल होगा, धुआं निकलेगा, चूल्हा बंद, जलना नहीं चाहिए ऑयल, चूल्हा बंद कर देंगी, रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो जाएगा जितना आप बाज़ार से लेके आते हैं। फिर आपने वो ऑयल डालना है, फिर उसको मिक्स हिलाना है, हाथ नहीं डालना है, ना चम्मच डालना, ना गीला चम्मच डालना चाहिए, मिक्स करना, फिर छः सात दिन धूप पे रखना है तो ऑयल वाला अचार तैयार हो जाएगा, वो आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। सिरके वाला इस तरह बनेगा, ऑयल वाला इस तरह बनेगा। कल देखिएगा मज़ेदार Recipes बनाएंगे, वो भी आप लोग की फरमाइशें ही हैं, पूरी करते आ रहे हैं। कल का प्रोग्राम मिस नहीं कीजिएगा। और ये कल सुबह नौ बजे रिपीट चलेगा। Sindh T V H D cooking show या कुकिंग विद फैसल आप सर्च करेंगी यूट्यूब पे, हमारी Recipes मिल जाती है। वीडियो देखने के लिए सर्च करें Sindh T V H D cooking show या कुकिंग विद फैसल। मेरा व्हाट्सअप नंबर नोट कर लें, कल भी काफ़ी सारे मैसेजेस आए थे, मैंने सबको रिप्लाई किए, सिर्फ एक भाई को नहीं किया था जिन्होंने दस किलो Chicken का पूछा था कढ़ाई का, वो आज मैं उनको बता दूंगा। बाकी मैंने सबको ऑलमोस्ट रिप्लाई कर दिए। Zero three one four two six seven five three double one ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। वॉइस मैसेज करें या मैसेज करें, कॉल ना किया करें, मैं अटेंड नहीं करता हूँ नए नंबर से। Zero three one four two six seven five three double one, उस पर आप मैसेज करें। आपको कोई भी बात पूछनी हो, कोई भी रेसिपी के बारे में कोई लिंक चाहिए तो। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, कल आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह सुबह नौ बजे रिपीट हलंदो। Sindh T V H D cooking show YouTube ते सब्सक्राइब कंदो या कुकिंग विद फैसल भी सर्च कंदो यूट्यूब ते Recipes तमामु वीडियोज़ मिली वेंदियूं। जेकॾहिं लाइट जो मसइलो आहे नथियूं ॾिसी सघो त हुन ते तव्हां ॾिसी सघो था। पंहिंजो खोड़ सारो ख़्यालु रखिजो, इंशाल्लाह सुभाणे जी Recipes ॾिसजो त सुभाणे तव्हां सां मुलाक़ात थींदी। दुआउनि में यादि रखंदो। अल्लाह हाफ़िज़।
हाणे कुकिंग विद फैसल जा तमामु शो ॾिसो एच डी क्वालिटी में। विज़िट करियो असांजो YouTube channel Sindh T V H D cooking show.